दोज़ार चौबीस के संग्राम में वार पलटवार का दौर जारी है चौथे चरंड से पहले यूपे के दो सबसे बड़े विपक्षी चहरों मायवती और अखलेश यादव में ठन गई है दोनों निताओं के बीच ट्वीटर वार चल रहा है ब्यानबाजी चल रही है और सि चौबीस के चक्रवियू में मायवती वर्सिज अखलेश आकाश का डिमोशन अखलेश का इमोशन कहा तो बीजेपी बंपर प्रचार में जुटी है कहा विपक्ष आपस में ही लडाई लड रहा है मायवती ने अपने भतीजे आकाश अनंद से पद क्या वापस लिया सपा और कॉंग्रेस को तगड़ा दर्ध होने लगा पहले अखलेश यादव का बयान सुनिये फिर पूरी कहानी बताते हैं मैं अपील करूंगा समिधान बचाने के लिए लोगतन बचाने के लिए कोई भी अपना बोट खराब न करें भाटी जन्ता पार्टी से सीधा मुकाबला समाजबादी लोग कर रहे हैं मैं तमाम बहुजद समाज के लोगों से और तमाम वो लोग जो बाबा साब के रास्ते पे चलते हूं सबसे मैं अपील करता हूँ पलटवार करने में देरी नहीं लगाई अखिलेश यादव ने लिखा था कि विफलता के चलते बीएस्पी संगठन में बदलाव किया गया है तो मायवती ने पलटवार करते हूँ लिखा घोर दलित विरोधी सपा को चिंता करने की जरूरत नहीं है अखिलेश यादव ने लिखा कि बीएस्पी के परंपरागत समर्थक इंडिया के साथ हैं तो मायवती ने जवाब दिया कि सपा केवल यादव परिवार की चिंता करें बीएस्पी की उन्हें जरूरत नहीं अखिलेश यादव ने लिखा कि तीन चरणों में BSP की एक भी सीट नहीं आ रही और चोथे चरण में भी कोई उम्मीद नहीं तो मायवती ने पलटवार करते हुए लिखा कि सपा का चाल चरितर चेहरा जबरदस्त दलित विरोधी है अखिलेश यादव ने लिखा कि बाजी BSP के हाथ से निकल चुकी है तो मायवती ने जवाब दिया कि प्रमोशन में आरक्षन खत्म करने वाली पार्टी को माप करना मुश्किल अखिलेश यादव ने BSP का नाम लिए बिना लिखा कि बोटर अपना वोट खराब ना करें और इंडिया गटवंदन को बोट दें तो मायवती ने पलटवार किया कि जातिवादी सोच के कारण सपा सरकार में जिलों रिश्वी ध्यालों के नाम बदले गए यानि जो लड़ाई आकाश आनन्द के डिमोशन से सुरू हुई सपा बस्पा के बीच वो जंग जातिवाद आरक्षन और यादव परिवार तक पहुँच गई हाला कि अखिलेश यादव के अलावा उनके नेता भी BSP पर वार कर चुके हैं बहुजन समाज के कॉड़िनेटर रहे आकाश आनन्द जी ने बीचेपी के उपर हमला किया यह उनका हमला भाजपा के साथ साथ बसपा को भी नागवार लगा और चुकि कि BSP का जो लोगों के अंदर परसिप्सन है यही है कि BSP परदे की पीछे से बीजेपी को सपोर्ट कर रहे हैं लेकि यह किसी भी राजनितिक दल का फैसला होता कि कि किसको पदादिकारी बनाना या हटाना है इस पे समाजवादी पार्टी को को कोई टिपली नहीं करनी है लेकिन वो आकाश आनन जो बस्पा के उत्तर दिकारी से वो आकाश आनन जो लगातार भाश्पा से सवाल पूछ रहे हैं तो वो सवाल भाश्पा को चुब रहे हैं उन आकाश आनन को आदर्णी मायावती जी ने सभी पदों से मुक्त करने का काम किया मायावती जी ने टिक कुल मिलाकर ये लड़ाई अब अखिलेश यादव वर्सिज मायवती की बन चुकी है अखिलेश यादव ने बीएसपी को छेड़ कर जो गलती की मायवती ने उसी का जवाब अपने अंदाज में दे कर महफी लूट ली अब देखना होगा मायवती के इस हमले के बाद सपा की और से क्या जवाब आता है प्यूर रिपोर्ट न्यूजेटीन